लैंड मां की इमिग्रेशन एक वारी फेर तो लेके आया है इंटरनाशनल एडुकेशन एक्सपो सप्टेम्बर 2019 जिदेच तुसी वक वक कॉलेज देनू मैंद्यानू मिल सकते हो ओवरॉल 6 बैंड ते ओफर लेटर पलाए कार सकते हो सरकारी कॉलेजाच चैनेडा, USA, जर्मनी बारे इंफर्मेशन लह सकते हो स्टार्टिंग फ्राम 18 सप्टेम्बर नू अम्रिस सर्च, 19 सप्टेम्बर नू जलंदर्च, 20 सप्टेम्बर नू लुद्याणा, 21 सप्टेम्बर नू चंडिगड, 22 सप्टेम्बर नू दिल्ली, 24 सप्टेम्बर वदोद्रा और 25 सप्टेम्बर नू सूरत वेचेज़ सचिकाल जी को आर फेर देश प्रदेश लाइप प्रोग्राम लेके तोड़ी खिदमत देविच हाजरां, लाइप प्रोग्राम है जी कंटी वेजनी शुरू होगी है, तुसी वी अपना को इस सवाल कैनेडा नू लेके स्टेडी वीजा नू लेके पुछना चाहने हो, जी वानी चोपड़ा जी ने बाब बाब स्वागत लाजा, थेंकि सुरू बाजगी है, जी मेरे खल कॉल लेलिये पेलिये, हेलो, हेलो, हाजी, बेस्टर बेस्ट, हाजी हाजी, अंसर मेरा कोशेज दिगाँ मैन को, जी, करिया है, करिया है, करिया है, करिया है, बिल्कुल ठीक है जी, क्योंकि दो केटागरी नी, स्ट्रेश सिक्सीच है, तो अड़ा सुवाल है, करिया है, क्योंकि दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि देखो, एक चो साधे बांजा, क्योंकि रिक्वार्मेंट भी ओवरॉल शीए, एक चो साधे बांजा, जी, तुसी जुआ, मैं अमदा जुआप सुना जी, क्योंकि दिक्कत होनी चाहिए, लेकिन उसके लिए आपका अकेडमिक स्कोर जो है, वो कंपेटिटिव होना बहुत जरूरी है, यह बहुत मैटर करता है, कि आपके जो मार्क्स हैं, ग्रेजवेट आप जो भी हैं, उसमें आपके मार्क्स अच्छी होना बहुत जरूरी है, तो अगर दोनों कॉम्बिनेशन, 12th में 70% और इसी साल पास आउट, और मने कॉनस्टोगा का अथनी साहिए, तुसी हलेतारा रफ्यूजल ता नहीं नाया? नहीं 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 साहिए, कोई गाल नी कबराउंदी लोड नहीं है, अले तानू कबराउंदी लोड नहीं है, आपका कॉलेज भी बहुत रफ्यूटेट कॉलेज है, आपका बहुत अच्छा रपूटिशन है, आपका पॉजिट वीज़र्ट आना चाहिए, आपका रफ्यफ्यायट कि युट वीज़र्ट युट वीज़र्ट आपका रफ्यूटाइक रीचूंदी लोड नहीं प्रवलंगों कर वीर्शन है, नहीं एक अर्फ्यार आपकाने वहीं है, जी हारन वीर जी बिलकु ठीक है रहे हैं इंद्ध कॉल ले लिगे जी जी आ है लो है जी है जी आप साशी काल जी अपर लां इंद्ध कॉर्स करके तुसी की स्वेक्टिमा गल का रहे हो? तुसी समझे कुछी? पर जौब लेना, जौब होना जुरूरी है? तेखे अगर सकसेट्फफल वीजा रिजर्ट चाहिए तो जौब आफर लेटर होना बहुत जुरूरी है, जिसमें लमाई की जुरूरत नहीं है. लमाई जुरूरत नहीं है, जौब आफर देना रहा ही जड़ा हो। आप apply कर सकते हैं और कुछ exceptional cases ऐसे भी हो सकते हैं possible जिसमें आप पहले visa apply कर दें और उसके बाद आपका job arrange हो क्योंकि एक open work permit है so detailed information के लिए मैं ये कहूंगे कि हमें personally contact किया जा सकता है और nannies के लिए मैं एक message जुरूर additional देना चाहती हूं क्योंकि ऐसा नहीं है कि हर एक female candidate इस nannies वाली category के लिए qualify कर सकती है सारी चीज़ें जो है वो calculate होंगी consider की जाएंगी आपकी education आपका नानी का course और आपका experience as well as आपकी जो English है वो आप इतनी skilled होने चाहिए कि Canadian employer के साथ जो है वो easily communicate कर सके जे काफी बच्चे पुछरे ने जी के macro global दा ओफिस है ब्रेम्टन दे विच किते है आइवांट विजट यूर ओफिस कैनेड़ा एगा में रखल डेंटल एसिस्टेंट प्रोग्राम बास्ते सुखमन प्रीज जी ने होर भी काफी बच्चे ने मेसेज किता है तुसी मेक्रो गलोबल दे नंबरां दे अपर कॉल करके वेबसेट तो जड़ा ड्रेस हागा इना दा ब्रेम्टन दे दफ्तर दा वो लाए सकते हो ते विजट जड़ा है तुसी कर सकते हेलो हालो हां जी ल सुखमन पुछे वाज आ रही है तो अडि करो जी करो सुखमन पुछो है मैं एक सारे दर्शकन दाज़ा जदो तुसी सुखमन पुछ दे ना टीवी अपना फोन दे पर यूट्यूब देख रहे हुं दे ता उधी गल ना सुने गर को कि 10 जी सेकंड लेट तो अड़े तक पहुंच दिये सो अपना सुओ पुछो तो अड़ी अवास हटे तक बिल्कुल पॉँच दिये और जो आप ता निज़र है जरूर मिलेगा है रवारो सची काल जी तो बिल्कुल जी बिल्कुल जी बिल्कुल कुछ ऑं रिक वूट इस और प्लीज अपने मार्क्स शेर कीज और आपने कॉंसा कोच लिया है किस कॉर्स के लिए अपने ले रखी है आई बिलिब इस वितने अंडर ग्रेजवेट प्रोग्राम है यह एंडर ग्रेजवेट प्रोग्राम है एक डेकी प्रोग्राम लेया सकतेगी? जी थैंक यू जी इस तरह इनने सुआल पुछया हो और बहुत सारे बच्चे हुदने जिदो किसे भी प्रफाइल चुटी जी कमी हो जांगे क्यों दोड़ जाना बच्चा देखे रणी जी ऐसा है हमने पिछले कुछ नाइम में यह देखा है कि क्योबे को बहुत ज्यादा किया गया है और पर्टिकुलरली बैंड स्कोर के ऊपर इसको प्रमोट किया गया है जो लोग SDS प्रोग्राम में क्वालिफाइ नहीं करते किसी एक मॉड्यूल में 5.5 यह दो में 5.5 हैं सीधा सीधा उनको जो है वो क्यूबिक के लिए गाइड कर दिया जाता है वेराज अगर आपको पॉजिटिव वीजा रिजर्ट्स देखने हैं तो आप क्यूबिक को पर्टिकुलरली टार्गेट ना करें आप अपने आयल्स बैंड को इंप्रूव करें ताकि आपको जो है वो जैनुवेन रिजर्ट्स जो है वो मिल सकते हैं जी हलो हां जी हलो हां जी कि पुछना जी वीजा चांज के नहीं है मैं लादा बहुत सारी हैं जी आप एक जैनरल मैसे प्लीज आप समझ लीजिए जो लोग भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं कि नंबर वन अगर आपके किसी एक मॉड्यूल में 5.5 हैं या दो में 5.5 हैं आपको बहुत ही ज्यादा प्रोग्राम करते हैं सो मेरा उपीनियन हमेशा ये रहता है कि आपके अकेडमिक मार्क्स बहुत अच्छे हैं सो आप सिर्फ एक पॉइंट 5 बैंड के लिए अपना केस रिस्क ना करो आप अपने आयल्स को फिर से प्रिप्यार करके एक्जाम दो सिक से नीच वाले फॉर्म आपको आ सकें मुझे मेरा एक्स्पिरेंस ये कहता है कि अगर आपके किसी एक में 5.5 हैं तो रिस्की हो सकते हैं चाहे कॉलेज आपको आफ़र लिटर इस्यू कर रहा है बट आई सुझेस्ट की रिपीट किया जाए तो डिपेंड करते हैं वीजा ओफिसरों किस मूर देना वीजा देना है जा नहीं देना है गा है यह आप्टर2 अप्र अप्रप्लस 2 की कि टासी तिन साल किने परसेंट नंबर ने 67 कोई मेडिकल देदार थे इननों को वीजियर देफिनितली अगर आपके कुछ मेडिकल ग्राउंड रहे हैं कुछ इस तरीके के गैप आपके कुछ जैनुवन रिजन्स हैं तो उनको अमबैसी के सामने जरूर जो है वो रिप्रेजन किया जा सकता है प्रॉपर एक एक स्टोरी लाइन बना के जो है वो हाई कमिशन को समझाया जा सकता है आपका गाप का जो रिजन है लेकिन मैं अडिशनली एक और मैसस करना चाती हूं कि आप अगर अपना केस प्रॉसेस करना चाहते हैं कैनिडा के लिए आपके मार्क्स अच्छे हैं आप जरूर एस्टी आपका जरूर आ सकता है आपका जरूर आ सकता है थैंक्यों कॉल करना बहुत सारे बच्चे सवनों मैसेज का रहे ने कोई संटेनियल कॉलेज पुछ रहा है कोई लंगारा कॉलेज पूछ रहा है कोई के पीउ पूछ रहा है सु सारे कॉलेज दे जनियास्टी आ अच्छी है ने जी बशर्ते एक सरकारी या प्राइवेट अच्छा इशुनी वर्क परमट होना चाहिए तो अडे कॉले देवी जिते तुसी चल ले हूँ ए चीज़ दाते आन रखो जी हलो हां जी प्राइव में आच्य़र सेक्थ कर देडिमिन लिएधर्यव लॉन्लसटी वर्क पि किसमीग रेखोसे अच्छीग़ डेयल को में पारतव है तो यही बिंगती में इस सबस्क्राइब थ्योंडियर् पारत राखरव्टर कि यही उतम इस प्निगराल इसित्गर इना आपका PTE का score प्लीज बताएंगे आप? PT का score किन है? PT में मेरा IELTS जाएंगे IELTS 7 है Okay, IELTS का score क्या है आपका? IELTS ओर 7 जा जाएंगे Then you are a good case. You have options in many colleges at present I would say आपने Cambrian का नाम लिया है या Centennial का नाम आप ले रहे हो या in fact Sheridan में भी इन सब colleges में काफी सारे अच्छे प्रोग्रेम से post graduate level के जो open है आप B.com Candidate हो तो आप Project Management ले सकते हो Human Resource Management, PG ले सकते हो इसके इलावा International Business Management भी हम देख सकते हैं कुछ colleges में open हमें मिल सकता है You have a... Offer letter के लिए जा लिए? Offer letter के लिए we cannot commit you a particular time but the thing is कि normally 20-25 days one month का time लग सकता है One month का टाइम लग सकता है Thank you. एक मेसेज आया जी सानु के कोई भी consultant school के PT ते गलनी करदा है मैंने आपकार चुके हैं बहुत बारी so PT acceptable है गी यह बहुत सारे colleges देगे थोड़ा जग ले चाहूँग आपकार चुके हैं कि काफी सारे ऐसे colleges हैं Ontario के बहुती फेमस नाम है जिनमें अगर मैं नाम लूँ तो Conistroga College है, Flaming College है, Lampton है, Camryn है, many more जो PT के साथ आपको accept करते हैं लेकिन आपका जो PT score है यह 58 प्लस होना चाहिए, and in fact हम बहुत ही confirmed grounds पर यह message दे रहे हैं हम already PT basis पर वीजास जो हैं वो receive कर चुके हैं, so अगर आप 58 प्लस पर स्टैंड करते हैं, आप हमें contact कर सकते हैं करते हैं इन कॉलेज में admissions के लिए वीजास आर कमी, for sure मैसेज दे विचे काफी अपॉर्टन मैसेज है, विनोधिनी राजन ने जी जो लिख दे रहे हैं जी जो लिख दे रहे हैं, my daughter has eight band in IELTS computer engineer to experience two year experience, 25 years old her brother has PR, how to migrate to Canada तो आटको बहुत सारी options ने जी, experience दे दा आरते हैं, तुसी express entry, PNP, या होर नमे programs आ रहे ने क्योंकि मेरे खल कम्यूटर दी तो बहुत सारी demand आण वाई है exactly you might get qualified for express entry, skilled class, in fact अभी show से पहले जैसे हम discuss कर रहे थे कि Ontario Express Entry के अंडर जो human capital stream है, उसमें अभी demand list introduced हुई है, जिसमें IT professionals and software engineers है, तो उस particular program के लिए concentrate किया जासे है जी, हां जी, हां जी, हैलो जी, Sashikar Sashikar जी, page for page like to welcome this हां जी, हां जी, हां जी, हां जी, हां जी, हां जी, मैं करन की बहुत है जी, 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 तो एटा स्टई इक सटी इज़ा है, जी, हां जी, हां जी, मैं भुखन 2010 के एक मचे में विवच्व बास हो में जी जी तरीके का कोई रिज का आप के मिनमे नारा जाए वीज़ के लिए आप कोशिश कीजिए कि सिक सनीच के साथ वीजा अप्लिकेशन ले लो एक्जाक्ली जो तो तुसी फाइल लाओनी हो तो जड़ा नमाईश दा जल्ट है टाइम सेफ किया जा सकता है फिर आप पॉजिटिव माइन के साथ अप्लाई कीजिए असी कोई बीजी यडा बढबा बठा मांगे यो दसुनगे तो नू थेंक यू बहुत मेरबानी बच्चे ने मांच बड़ा डॉट रहन दा है कि असी हम ही पर आगे शायद वीजा आ जुगा तो अटी सारी हाँ सामीर बात पर आओ गुजराँ चाहिए अगे यू बेलकम जी आ मैंने मांस्टर टूजंग टिन केंड किया हूँ है यह मैंने अभी इनलेस्टी है इच ओडल 6.5 ऑवरल 6.5 और अभी मैंने दो थीन कॉलेज में अपलाई किया हूँ है आख तेंक आज कोलेज में आप् कि आप किसी भी अपनी इंडस्री वाली किसी भी फिर्म में अगर आप जाते हो तोड़ा सा यह गाइड करूं कि आप अपनी फिर्ट में कि आप किसी भी अपनी इंडस्री वाली किसी भी फिर्म में अगर आप जाते हैं तो मैंचेरियल लेवल की पोजिशन को क्लें कर सकते हैं on the basis of your education. So, मेरा opinion हमेशा यह रहता है कि आप अपनी फिर्ट में master हैं और additionally अगर आपके पास management का भी education हो तो आपको job लेना बहुत easy हो सकता है So, international business management या business management का कोई भी जो program है यह stream में global stream है यह सारे streams को साथ जो है वो club हो सकती है So, यह program आपके लिए relevant ही रहने वाला है in fact आपको job opportunities बहुत अच्छे हो सकते हैं So, यह बच्चे वीजा तो ना कब रहन मेला था कोशिश करन के यह नो जे किते न किते कोई इसा है रणवीर शी कि अभी शो में आने से पहले हम पूरा review करके आएं बहुत सारे colleges में बहुत सारे अच्छे programs जो है वो अभी भी open है और हर stream के students के लिए program है सब्सक्राइब करने के पाद आप अपना जो scholarship है इसको क्लेम कर सकते हैं यह options सारे colleges में अविलेबल है बाकी जो students qualify है जिनका आइल्स भी उनके पास है readily और ऐसे सब students को जो है वो immediately january intake के लिए process करना चाहिए अपना application क्योंकि काफी सारे अच्छे options है जी हलो है हलो हाँ जी मेरे 60 फ्रेंट को ड़ेकि सब्सक्राइब करने के सब्सक्राइब तो यह इस आपको अंटारियो टारंटो में प्रोग्रेम्स मिलते हैं तो आप उंटारियो को ही प्रेफर कीचे क्योंकि कि क्योंबिक जाके आपको फ्रेंच लांग्वेज का एक बारियर जरूर हो सकता है जब आप जॉब्स के लिए जाए तब भी और जब आप प्या के लिए अप्लाइ करें तब भी सो बेटर होगा कि आप फर्स्ट प्रेफरेंस ओंटारियो को ही रखें ऑंटारियो में जो यार फैसलिटीज हैं वह बहुत अच्छी हैं बहुत अच्छी अपरचनिटीज हैं अगर आप प्रॉपरली अपना कोर्स कंप्लीट करते हो तो यह एक और पिंदर को और जिन नहीं नहीं होता वह स्टेंडर लेटर होता है जो सारे स्टूडेंस को सेम लेटर इशू किया हैं सो अल्टीमेटली उसको आप फाइनल डिसीजन नहीं मान सकते हैं आप अपने प्रोफाइल के साथ हमें परस्नली कॉंटेक्ट कर सकते हो ताकि हम असेस्मेंट के बेसेस पर आपको बता सकें रेर यह यह को डाने पैसे हैं या फिर केप स्नौट निकल बाया जाए जी है अदो भूज वालो हैं जी हैं अदेथए जी जी दलपोल जी एड़ि को डेमें अधिकने उसे रिचे नोम गार ज्या पार वर अधिटा हम बड़ गाले प्रूंट प्रूज स्मीने लेग्टली अनद्ट कॉंट गाले तो अंदेशा हिं आपकी नहीं हम प्लेजिए प्लेश अगर मेरा उपीनियन रहता है या केस हम लोग अगर पहले करते तो मैं इनको सब्सक्राइब करते हैं जो ज्यादा रेलेवेंट रहता ग्राइजवेशन ग्राउंड पे वाले ग्राउंड पे बट आप इसके लिए भी पॉजिटिव इली जा सकते हैं इस नॉट बाइड वरीड हों दी लोड नी ठीक है कोर्स तुसी चल्दे रहो अगे केसे इससे इससे कोई नहीं तक तयस्टिव कि आव में सारी दूनिया नहीं रहें इससे नहीं नहीं ता तुसी यह वीजा लगण दे पुछ रहा हूं और रफ्यूजल दे की पुछ रहा हूं? आज तर्फ दे पुछ रहा हूं? यह नहीं गोड़ा है मैं आई सी सी आर्सी बेस्ट कमपनी है मैक्रोग्लोबल इन ने कहा के ठीक है बाकी कबराउंड दी कोई लोड नहीं है की तानों सु मेला दा बच्चेयां दे मना दे वे चिक बहुत बड़ा ड़ाट है सु कोर्सस नू लेके या सड़े पांज नू लेके या एरिया नू लेके बहुत सारे रेंदे ने सु इस स्वाल होने भी जरूरी ने क्योंकि हुन बच्चा अवेर हो गया अपनी पर फाइल्स नू लेके हलो हाँ जी बहुत रहे है जी साशी कल जी पांज या साधे पंज बहुत रहे हैं किन्ने परसेंट दासरें थाट रहे फिर्ट रहे हैं किन्ने परसेंट दासरें दुषी प्लास टू देवेच अगर्थ सट परसेंट ओके छे बैंड ने किसे मड्यूल ने में पांज या सढ़े पंज भी ने मैं में बोलने इस तो पहला मैं दास दमा कोशिश करोगे तुसी इंप्रूव कर लो दो मड्यूल सढ़े पांज दा वीजा बहुत कट लग रहे जिए कि अध्यूल नों को इंप्रूव कर लो या किसे होर देश देवी जड़ाएगा तुसी अप्लाई कर सकते हूं काफी सारे मैसेज़ ने जी इंटेक्स नूं लेके जन्वरी इंटेक नूं लेके जन्वरी इंटेक बारे चर्चा करांगे स्पास केस जड़े ओपन वर्क मांगा जी हलो हां तो हुआ हंजी हसे हालो हालो हांजी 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 हो जी स्वाल पूचों बेलकुल है वे इसक南味 का से भी बलकुल पॉन संहां तो तुक्त 144 or 962 हैंज सांजी संहां चाहऑ एफ सुनन स्फशालquito पर होड़ना आश्ञी आवर द्चाहाएं शांजी लूछ सुनन खराण कार लिभा सकता है आपको थोड़ा साथ चलना पड़ेगा अच्छे कॉलेज़ में अच्छे ऑप्शन्स अभी भी आपको मिल सकते हैं जैनरीन टेक के लिए थैंक्यो जी इसमें आपको job opportunities भी बहुत सारे मिल सकते हैं यह courses भी अगर आपको मिलते हैं नॉमली यह non-medical ग्राउंड पर यह courses आपको offer किये जाएंगे और सम्हाव कुछ colleges में जो हैं वो आर्ट स्ट्रीम वाले स्टूडेंट्स भी इन प्रोग्राम के लिए जा सकते हैं जो अगर ऐसे courses आपको मिलते हैं आप बिदाउट एनी डाउट अन्रोल करवाएं जॉब अपरचुनिटीज भी जो हैं वो अच्छे रहेंगे शुक्रिया जी शोनो गेनी वदा पामागे स्टूडिय दीकडिमताब का अगले प्रोग्राम दा समा हो गया हैगा सो जिनने भी वद्यार थी ने कॉल नहीं लगी है मैसेज नहीं पड़ पाए हो मैक्रो ग्लोबल देन अपना संपर्क जिड़ा हैगा वो जुरूर कर सकतेने अपने दोस्त रंडीर संदूना गदेत अनपासा शिकाए लैंडमा की मिग्रेशन एक परी फेर तो लेके आया है इंटरनाशनल एडुकेशन एक्सपो सप्टेंबर दोजार उन्नी जिदेच तुसी वखवख कॉलेज देनू मैंदयानू मेल सकते हो ओवरॉल 6 बैन ते ओफ़ लेटर पलाए कार सकते हो सरकारी कॉलेजांच कैनेडा, USA, जर्मनी बारे इंफर्मेशन लह सकते हो स्टार्टिंग फ्राम 18 सप्टेंबर नू अम्रिसर्च, उन्नी सप्टेंबर नू जलंदर्च, वी सप्टेंबर नू लुद्याना, 21 सप्टेंबर नू चंडिगड, 22 सप्टेंबर नू दिल्ली, 24 सप्टेंबर वदोद्रा और 25 सप्टेंबर नू सूरत वेचित झाल